हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग Advanced Spoken English Structure के तहत कुछ खास स्ट्रक्चर्स को समझेंगे विद एग्जाम्पल्स। तो दोस्तों आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। दोस्तों हम लोग अपने डेली लाइफ में इस तरह के सेंटेंसेस को जरूर बोलते हैं, जैसे वह उतना मूर्ख नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। तो दोस्तों इस तरह के सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर होगा, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद सब्जेक्ट के अनुसार am is are plus not plus as और यहां पर एडजेक्टिव आ जाएगा, फिर plus as plus simple present tense. जैसे दोस्तों मान लीजिए वह उतना चालाक नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। वह उतना चालाक नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। तो यहां पर लिखेंगे ही, ही इज नॉट, आप चाहें तो इजंट भी लिख सकते हैं शॉर्ट में, he isn't as clever as, अब है यहां पर हम लोग समझते हैं we think. He is not as clever as we think. मान लीजिए आपको बोलना हो तुम उतना स्मार्ट नहीं हो जितना वह समझता है, तो यहां पर लिखेंगे you aren't as smart as वह समझता है, ही थिंक्स।
यहां पर एस ऐड कर देंगे क्योंकि he third person singular number है। You aren't as smart as he thinks. मान लीजिए आपको बोलना हो वह उतना ज्ञानी नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। तो यहां पर लिखेंगे he is not as knowledgeable as we think. He is not as knowledgeable as we think. मान लीजिए आपको बोलना हो वह उतना मददगार नहीं है जितना वह दिखावा करता है। तो यहां पर लिखेंगे he is not as helpful as he shows off. He is not as helpful as he shows off. दोस्तों आप चाहें तो यहां पर प्रीटेंड्स का भी यूज कर सकते हैं। प्रीटेंड्स यानी दिखावा करना, छल करना। मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो वह उतना धनी नहीं है जितना वह दिखावा करता है। तो यहां पर लिखेंगे he is not as rich as he shows off. He is not as rich as he shows off. और दोस्तों आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, वह उतनी सुंदर नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। वह उतनी सुंदर नहीं है जितना हम लोग समझते हैं। एक और सेंटेंस है आप लोगों के लिए, मैं उतना अमीर नहीं हूं जितना आप लोग समझते हैं। मैं उतना अमीर नहीं हूं जितना आप लोग समझते हैं। तो यहां पर I am not का यूज करना है। तो दोस्तों आप लोग अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। दोस्तों हम अपने डेली लाइफ में इस तरह के सेंटेंसेस को जरूर बोलते हैं। जैसे मान लीजिए उसे खुश रखना कठिन है। तो दोस्तों इसे हम दो तीन प्रकार से लिख सकते हैं। इसे आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, He is difficult to please. He is difficult to please. आप चाहें तो इट्स से भी शुरू कर सकते हैं। It's very difficult to please him. तब यहां पर हिम ऑब्जेक्ट के रूप में लिखना पड़ेगा। मान लीजिए आपको बोलना हो उसे मनाना बहुत आसान है। उसे मनाना बहुत आसान है। तो दोस्तों मनाना, इसके लिए आप कन्विंस का यूज कर सकते हैं, कन्विंस कर देना। आप चाहें तो परसुएड का भी यूज कर सकते हैं, यानी कि एक तरह से फुसलाना। तो यहां पर लिखेंगे he is very easy to convince. He is very easy to convince. दोस्तों यहां पर ही अभी सब्जेक्टिव फॉर्म में है और इसे आप इट से भी शुरू कर सकते हैं। It's very easy to convince him. और यहां पर हिम क्या है, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में है। मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो वह सभी के विचारों का स्वागत करता है। तो आप इसे सिंपल प्रेजेंट टेंस में भी लिख सकते हैं, he welcomes everyone's opinion. He welcomes everyone's opinion. या फिर दोस्तों आप यह भी लिख सकते हैं he is very open to everyone's opinion. He is very open to everyone's opinion. मान लीजिए आपको बोलना हो वह इतना तेज है कि सब कुछ समझ जाता है, तो यहां पर लिखेंगे he is very sharp to understand everything. He is very sharp to understand everything. मान लीजिए आपको बोलना हो वह इतना आकर्षक है कि किसी को भी प्रभावित कर लेता है, तो यहां पर लिखेंगे he is very charming to impress anyone. दोस्तों आपके मन में एक सवाल होगा कि इसे दूसरे तरीके से लिखा या बोला जा सकता है, तो दोस्तों आप सो लगाकर भी बना सकते हैं, जैसे he is so charming that he can attract anyone या फिर impress anyone. He is so charming that he can impress anyone. तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं। और दोस्तों आप लोगों के लिए एक सेंटेंस है, उसे गुस्सा दिलाना आसान है।
तो दोस्तों आप ईट से भी शुरू कर सकते हैं। और दोस्तों गुस्सा दिलाना, आप यहाँ पर मेक एंग्री का यूज कर सकते हैं। यदि आप इट से शुरू करते हैं तो मेक्स हिम एंग्री लिखना पड़ेगा। आई होप फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.